दो लोग एक दूसरे से तब मिलते हैं जब उनके रिस्पेक्ट टू लाइफ पार्टनर उन पर चीट करते हैं इसके बाद क्या होता है यही आज की हमारी मूवी की स्टोरी राइन है आज की हमारी मूवी एप्रिल स्नो यह 2005 की कोरियन रोमेंटिक मूवी है वीडियो स्टार् चैनल जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है इसे देखना मत भूली है और बीना किसी देरी के मूवी को एक्स्प्रेंट करना स्टार्ट करते हैं हमारी इस मूवी का में क्यारेक्टर जिसका नाहीं इन्सु यह फिर्स सीन में हमें एक इवेंड के लिए लाइट्स मैंज करत में दिखते हैं रॉक शोस में बीट के हिसाब से जो लाइट्स बदलते हैं इसी इंस्टोलेशन का काम इंसु का आए यह काम पर था और अचानक से इसे कॉल आ गया वे जल्दी से वहाँ से निकल गया इसके बाद डारेक्ली यह वह हॉस्पिटल में आयो हो में दिखते हैं इ में पता जलता है कि इंसु की वाइफ का एकसिडन्ट हुआ था सुयंग डिस्टब थी क्योंकि उसके हस्बंड का भी एकसिडन्ट हुआ है सुयंग का हस्बंड और इंसु की वाइफ यह दोनों एक ही कार में थे इन दोनों को इनकी हस्बंड वाइफ की चीज़े ले जाने इसमें उन्हें प्रोटेक्शन भी दीख सकता है, जिस गाड़ी में इनके पार्टनर्स का एक्सिडेंट हुआ था, ये भी वो नोटीस करते हैं, जो चीजे इन्हें पूली स्टेशन से मिली है, इसमें एक कैमेरा भी था, इस कैमेरा को सुयंग चेक करती है, और उसे बहुत रगता है, इन दोनों के लिए मिस्टरी है कि उनके लाइफ पार्टनर गर से इतने दूर क्या कर रही थे, इन्सू अपने वाइफ के ओफिस में कॉल लगाता है, वाउस से पता चलता है, कि उसकी वाइफ ने फैकेशन के लिए चुट्टी ली थी, इन्सू को स्की वाइफ वाइफ कहे कर गई थी कि वो काम के लिए जा रही है अब इंसु और सुयंग इन दोनों को लगता है कि उनके पार्टनर्स चीट कर रहे थे नेक सीन में हम देख सकते हैं कि इंसु से मिलने के लिए उसके फादर आते हैं वो फादर से जूट कहता है कि उसकी वाइफ बिजनेस ट्रिप पर आई हुई थे उसे फिर से सीटी में यानी स्योल जाना पड़ेगा जहाबर एक्सिडन्ट हुआ है यह इनसु के वर्क प्लेस यानी स्योल से बहुत दूर है वो अपने सब काम छोड़कर यहां आया हुआ थ तो उसे फिर से घर जाना पड़ेगा इनसु अपनी वाइफ का फोन चीक करता है पर वहाँ एक पासवर्ड है वो अलग-अलग पैटर्न ट्राय करकर देखता है तो फाइनली अन्लॉक हो जाता है इस फोन में उसकी वाइफ और श्योंग के हस्बन इन दोनों में जो भी सकता है यह पढ़कर वो बहुत डिस्टब होता है स्टेस की वज़े से उसके नाक से भी खुन बहने लग चुका है जब वो काम पर जाता है तो उसका फ्रेंड उसे एडवाइस करता है कि थोड़े दिन अब तू आफ ले लो पिछली बार अचनक से शोड़ कर वो चला गया था इसी वज़े से उसके प्रोडेसर उस पर नाराज है वो फिर फिर से अपनी वाइफ के पास जहाबर एक्सेलेंट हुआ है वह पहुच आता है जिस होटेल में वो रह रहा था उसी होटेल में सुयंग भी रह रही है एक दूसरे के आमने सामने आते है इंसु उससे बात क करता है कहता है मैंने पुलिस को कहा कि मेरी वाइफ एक बिजनेस ट्रिप पर आई थी या तुम्हारे हस्बंड भी बिजनेस ट्रिप पर आई थे सुयंग कहती कि हाँ इंसु बोलता है कि मेरी वाइफ फैकेशन के लिए आई थी तुमने पुलिस को जो कहा वो सही कहा इन द इसके बाद हम देखते हैं कि दोनों medical store पर मिलते हैं जो भी सब इनके साथ हो रहा है तो इन दोनों को sleeping problems आ रहे हैं आगे चल कर सुयंग इनसु से बात करती है पुछती है कि तुम्हें उन दोनों के बारे में कैसे पता चला इनसु कहता है मेरी wife के phone में सब messages थे सुयंग से बुछता है कि तुम्हें कैसे पता चला कहती है कि जो camera police ने हमें दिया था वो मेरे husband का नहीं था सुयंग फिर सब messages पढ़ती है और इनसु को camera देती है camera की video clip में वो देख सकता है कि उसकी wife सुयंग के husband के साथ intimate हो रही थी इसके बाद वो अपनी wife को देखने के लिए hospital में आया है उसके wife की और सुयंग के husband की condition बहुत ही critical है तो किसी से भी बात नहीं कर सकते है इनसु अपनी wife से कहता है कि तुम्हें मर जाना चाहिए था नेक सिन में हम देखते है कि उसका friend उसे मिलने के लिए आया हुआ है उसे सहारा देता है और कहता है कि वरी मत करो तुम्हारी wife ठीक हो जाएगी जब सब बात इनसु अपने friend से कहता है तो उसे बहुत ही शर्मेंदा महसूस होता है वो friend से कहता है यह सब मेरी ही गलती थे तो मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे वो अब अपने friend से भी बात नहीं करना चाहता उसे भी जाने के लिए कहता है वो बहुत ही drunk हो चुका था और directly सुयंग के room तक आया उसने उसे कहा मुझे तुम से बात करनी है पर वो कोई भी बात कर सके इसके हालत में नहीं था सुयंग अपने room से बाहर निकल गए और वो वही सो गया अगले दिन इनसुने जो भी किया इस सब के लिए सुयंग से उस्वारी कहता है इसके बाद हम देखते हैं कि इनकी government official से बात होती है यहां में पता चलता है कि इनके partners का accident इसी और गाड़ी से टकरा कर हुआ था जो दुसरा आदमी था उसकी date हो चुकी है एक government official उनने कहता है गाड़ी कौन चला रहा था यह अब तक पता नहीं चला है settlement कैसी होगी यह भी unclear है यह इन दोनों से कहता है कि उस आदमी की funeral पर तुम दोनों को जाना चाहिए यह उस आदमी की गाव में पहुचते हैं वहाँ पर उसकी mother इनका welcome करती है उनसे पूछती है क्या तुम मेरे बेटे के friends हो यह सच-सच उसे बता देते हैं सुनकर रोने लगती है यह थी है यहाँ आने की तुम्हें कोई भी जरूरत नहीं थी निकल जाओ यहाँ से जब उस आदमी के brothers को पता जलता है वह इन्हें मार मार को रो निकाल देते हैं यह सब situation देखकर इनको बहुत बुरा लगा गर आते वक्त इन्सू बहुत रो रही थी नेक्स डे इन्सू जब अपनी वाइफ का clean up कर रहा था तो अचानक से वो interest खो देता है इन्सू अपनी वाइफ से कहता है कि तुम्हें मर जाना चाहिए था उसे बोचता है कि तुमने यह किया क्यो आज रात भी उसे नीन नहीं आती बहार स्नो पड़ा था तो स्नो पड़ बना कर वो fake रहा था यह सब सुयंग अपनी रूम से देखती है वो भी फिर उसे बात करने के लिए नीचे आती है वो स्नो पड़ फेक रहा था सुयंग को उसके हस्बन ने इस तरह से कभी भी एकनोलेश नहीं किया था तो यह सुनकर उसे अच्छा लगता है यह दोनों फिर डिनर करने के लिए एक होटल में आते हैं सुयंग इंसु से बोचती है तुम और तुमारी वाइफ तुम दोनों कैसे मिले थे इंसु कहता है कि मेरी वाइफ फोटोग्राफर थी तो कॉलेश का फोटो लेने के लिए वहाँ आई हुई थी वो जब अपनी वाइफ की कॉलेश का नाम बताता है तो सुयंग भी कहती है मेरा हस्बन भी उसी कॉलेज में था शायद तब से वो एक दूसरे को जानते थे इंसु पुछता है कि तुम और तुमारे हस्बन कैसे मिले थे वो गया थी कि मेरा अरेंज मेरेश था तुमारी वाइफ का करियर था इसलिए शायद मेरे हस्बन को पसन आई होगी वो इंसु से पुछती है जब तुमारी वाइफ को होश आएगा तो तुम क्या करोगे इंसु मजाग में कहता है कि मैं उससे रिवेंज लूँगा ये दोनों इस पर बहुत अस्ते है सुयंग भी मजाग मजाग में कहती है कि हम दोनों में अगर रिलेशन्शिप होगी तो दोनों बोखला जाएंगे इसके बाद इनका डिनर खतम होता है अगले दिन लंज भी ये एक साथ करते है इंसु फिर से अपने काम कंटिनू करने के लिए सुयंग के साथ सियोल पोचता है एक रात ये बाहर वाग के लिए आते है इन्हें वाग तो करना था पर सुयंग को बहुत धन्ड लग रही थी सुयंग केती है क्यों ना हम भागते भागते कार तक जाया है ये दोनों फिर ऐसा ही करते है अब नेक सिन में हम देखते है कि फिर से हॉस्पिटल में पहुच चुके है एक चोटा सा प्लाइप भाइ करकर सुयंग इन्णू को देती है ये थी है कि इसका अच्छा सा खयाल रखना इन्सू भी खहता है मैं सही से इसका खयाल रखूँगा इसके बाद हम देखते है कि एक दिन फिर से एक दुसरे से मिले है इसके बाद एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो गए अब नेकसिन में सी के पास ये वॉक कर रहे है सुयंग इनसो से पूछती है तुमारा फेवरेट सीजन कौन सा है इनसो कहता है मुझे स्प्रिंग बसन है सुयंग को विंडर अच्छा लगता है इनसो कहता है कि मुझे स्प्रिंग में स्प्रिंग में स्प्रिंग गिरना चाहिए इसके बाद एक दुसरे के साथ ये सेल्फी लेते है इनसो ने अभी आपी जो कहा इस स्प्रिंग में स्प्रिंग में स्प्रिंग गिरना चाहिए इन दोनों के फेवरेट सीजन अलग-अलग है पर ये चाहते हैं कि ये दोनों एक हो जाए इसी के लिए ये पॉसिबल नहीं है पर इस बात के बात इन दोनों ने सेल्फ लिया जो मुमेंड इनके पास है ये कैप्चर करकर रखना चाहते हैं एक दिन एक दूसरे के साथ ये थे तो इनसु के फादर इनलो वहाँ आ गए सुयंग को उसने चिपा दिया और उनके साथ वो आगे चला गया ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत सारा टाइम स्परेंड करने लग गए थे अजानक से होस्पिटल में एक दिन इनसु को कौल आया उसकी वाइफ अब होश में आ चुकी है वो उसे देखने के लिए गया पर नर्स ने कहा कि अब ये होश में आ चुकी है पर जादा कुछ बोल नहीं सकते इनसु फिर अपनी वाइफ का बहुत खयाल रखता है ये सब सुयंग नोटिस कर रही थे जो भी हुआ है पर फिर भी अपने हस्बंड को मिस कर रही थे डॉक्टर से बुछती है कि मेरे हस्बंड की कंडिशन में या कोई चेंजस आये डॉक्टर कहते है कि कोई भी चेंजस नहीं आये अगर तुम सहाती हो तो सियोल में उन्हें एडमिट कर सकती हो जिनके साथ तुमारे हस्बंड का एक्सिडंट हुआ था वो अब सियोल शिफ्ट हो रही है यानि कि इंसो अपनी वाइफ को लेकर सियोल जा रहा है ये सुनकर वो हर्ट होती है जब वो फिर से इंसो से हस्पिटल में मिलती है तो कहती है तुम अब खुश होंगे तुम और तुमारी वाइफ सियोल जाने वाले है गुस्से में वहाँ से वो चली जाती है इनसु फिर से सुयंग से मिलने के लिए आया उसके साथ वो डिनर पर जाना जाता था और सुयंग ने उसे मना कर दिया इनसु ने कहा कि मैं तुमारे लिए वेट करूँगा इसके बाद हम देखते हैं दोनों फिर से इंटिमेट हो जाते है इनसु अप वनडर करता है अगर हम हमारी लाइफ में बहुत पहले और बहुत बाद मिले होते है तो हमारी लाइफ कैसी होती है उसे लगता है कि ऐसा अगर होता तो इन दोनों की सिचुएशन अब बहुत अलग होती है इसके बाद डॉक्टर ने सुयंग को कॉल किया और बताया तुमारे हस्बंड की डेथ हो चुकी है सुयंग की हस्बंड की तबियत अचानक से बिगड गई थी जब फ्यूनरल होता है तो इनसु भी अपने कंडूलन्स देने के लिए आता है अब थोड़े दिन गुजर चुके है और इनसु की वाइफ अब बात कर सकती है वो इनसु को थैंक्यू कहती है कहती है सब चीजों के लिए थैंक्यू इसका मतलब है उसने इसके साथ इतना बुरा किया फिर भी इनसु ने उसे हेल्प की इसके लिए थैंक्फुल है एक बार इनसु फिर से सुयंग से मिलने के लिए आया पर सुयंग वहाँ से चली जा चुकी थी इसके parallel में इंसु के घर के बाहर हम सुयोंग को देखते हैं उसे देख देख कर वो बहुत रो रही थी इंसु भी बहुत रोया नेक सिन में हम देखते हैं कि इंसु अपनी वाइफ के साथ था उसकी वाइफ उसे पुछती है जो भी हुआ इसके बारे में क्या तुमें questions वगरा कुछ भी नहीं पूछने इंसु कहता है पहले पूछने थे अब मुझे कोई भी फरक नहीं पड़ता वो अपनी वाइफ को बता देता है कि सुयां का husband मर चुका है वाइफ रोनने लगती है तो इंसु डोर बन करकर वहाँ से जा रहा है इस सीन में इंसु ने कहा कि अब उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता अपनी वाइफ को उसने हमेशा के लिए छोड़ दिया है नेक सीन में हम उसका सामान भी देख सकते है यानि क्यों निउ होम में अब मूविन कर चुका है इसके बाद हम देख सकते हैं कि इंसु अपने काम में एंगिच होता है यह जो सीजन चल रहा है यह स्प्रिंग का है जो उसका फेवरेट है अचालक से वहाँ बर्फ किरने लगता है जो सीजन का फेवरेट सीजन है मूविन में हमने देखा है कि इंसु को लग रहा था यह शायद स्प्रिंग और विंटर एक साथ आजाए और ऐसा ही हुआ है यानि कि एक दुसरे से अब वो मिल चुके है इसको जस्टिफाई हमारा नेक सीन करता है हमें स्नो में गाड़ी चलती हुए दिखती है और इन दोनों के आवाज बैकराउंड में आते है अब एक दुसरे के साथ यह है इसी तरीखे से समवाट ब्लैक और वाइट और हैपी एंडिंग हम देख सकते है जाने से पहले फिर से एक रिमाइंडर मैंने रोमेंटिक मुवी एक्स्मिनेशन के लिए अलग सा चैनल बनाया है जिसका नाह में रोमियो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगे अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्स्राइब कर दीजे और बेल नुटिविशन आइकोन दबने मत फूलिया है हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुवी के साथ तब तक रहे थैंक्यो और आप अपने आपका ख्याल रखिया